आप सबको मेरा प्रणाव कुंड़ीनी जाग्रन की सीरीज में आज बात करेंगे प्राण चक्र पर इसे जीवन चक्र भी कहते हैं ये चक्र ये गुप्त चक्र है इसको वेदों में जब मैंने खोजा अश्ट चक्र नौ द्वारा देवा नाम पुरियोध्या तस्याम हिरन्यको सहा स्वर्ग जोदी सवर्दा इस मंत्र में ये अथरवेद का मंत्र ये मंत्र कहता है आठ चक्र नौ द्वार वाली ये देहे इसे आयोध्या कहा जिसे जीतना बहुत कठिन है तो आठ चक्र कौन-कौन से है तो इस पर बड़ा विवाद है लेकिन जब आप स्वम अनुभव करेंगे तो आप निर्विवाद हो जाएंगे आपके सारे भ्रम तूट जाएंगे तो प्रान चक्र की आज हम बात कर रहे हैं प्रान चक्र हमारा जो नासिका और अपर लिप्स के जो मध्य का भाग है यहां का स्थान है इसे प्रान चक्र कहते हैं जीवन चक्र भी कहते हैं जब आप स्वास लेते हैं तो यह प्रान चक्र के ही शक्ति है जो प्रानों को धारन कर सकते हैं आप सरीर के अंदर तो प्रान च प्राण चक्र को जागरित करके आप बहुत कुछ विशेश सरीर की शक्तियों को जागरित कर सकते हैं, क्योंकि पूरे सरीर में प्राण ही व्याप्त है, प्राण के द्वारा ही ये संसार संचालित होता है, प्राण के द्वारा ही आपका सरीर संचालित होता है, प्राण पर य दी ओम की उचारन करें ओम का उचारन आप जब करते हैं तो तीन धुनी उत्पन होती है और और मय तो मय की धुनी को आपको अधिक लंबा करना है उस पर पूरा फोकस करना है और अपने ध्यान को अपने प्राण चक्र पर नासी का और अपर लिप्स के जो मध्या का भागे य उनको आप स्वम ने करें, वो कुछ साधना की योग की विदिया हैं, उनको आप गुरु के सानिद्य में ही कर सकते हैं, तो आप अपने प्राण चक्र को जागरित करें, प्राणयाम का अभ्यास करें, प्राणयाम, अनुलोम, विलोम, नाडी, शोधन, और बहुत तरह के बाह प्राण चक्र को जागरित करें, और अपने प्राणों को पुष्ट करें, अपने आपको बल्वान बनाए, शक्तिवान बनाए, आप सब के लिए बहुत सुब काम नाए, आप सब का कल्यान हो, ओ, स्काइब करिए योग गुरु राजेश चनल को और बैल आइकन को प्रेस कीजिए, हमारी लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए,